Hello everyone, welcome back to Technotron. आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एक यूट्यूब का फीचर जो हर एक यूट्यूब क्रिएटर को पता होना चाहिए। तो फीचर क्या है वो देखते हैं। मैं सबसे पहले आपको एक वीडियो पे लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे बोल वीडियो करके एक जो चैनल है उसका यहाँ पे एक लोगो है। तो ये लोगो, तो अभी आप लोग बोलोगे कि ये यूट्यूब का फीचर थोड़ी है, जब एडिट वीडियो करेंगे तो उस टाइम पे हम यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ऐसा नहीं है। हम लोगों को ये चीज़ जो है वो यूट्यूब का वीडियो जो है वो एडिट करने के टाइम पे अपने जो वीडियो एडिटर्स होते हैं वहाँ पे लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब ने एक बहुत ही अच्छा फीचर दिया है, उसका यूज़ करके हम हर वीडियो में वाला जो लोगो है वो हमारे भी चैनल का हम लगा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो नए वीडियो अपलोड करोगे उस पर ही ये लगा सकते हो, ऐसा नहीं है। आपके पुराने भी वीडियो जो भी होंगे उस पर भी ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। सिर्फ एक सेटिंग हमें करनी होगी अपने यूट्यूब स्टूडियो में। तो ये सेटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें लगेगा एक लोगो ऐसे हमारे चैनल का। तो सबसे पहले हम लोगो लेते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं चलता हूँ मेरे कंप्यूटर में तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक मेरा लोगो है मेरे चैनल का, तो मैं इसको यूज़ करूँगा। बट अभी इसको ट्रांसपेरेंट इमेज हमें लगेगी तो वो अच्छा दिखेगा। हम ऐसी वाली भी इमेज यूज़ कर सकते हैं, बट पहले हम इसको ट्रांसपेरेंट बनाएंगे। तो वो कैसे बनाते हैं वो देखते हैं। तो अभी हम चलते हैं ब्राउज़र पे, जहाँ पे हमें एक वेबसाइट ओपन करनी पड़ेगी। हम डायरेक्टली ऑनलाइन का यूज़ करके ही ये चीज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे वेबसाइट आप देख सकते हो, ये वाली वेबसाइट पे हमें जाना है और फिर यहाँ पे मेक ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड नाउ पे क्लिक करना है और फिर यहाँ से हम क्लिक करेंगे अपलोड इमेज पे। ये कुछ पॉपअप ओपन हुआ है तो मैं इसको करता हूँ क्लोज़ और हम क्लिक करेंगे अभी अपलोड इमेज पे। तो जैसे ही हम अपलोड इमेज पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारा जो यहाँ पे भी हमारा लोगो होगा उसको हमें सेलेक्ट करके फिर ओपन करना है और फिर यहाँ पे ये प्रोसेस जो है वो ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे हमारी ट्रांसपेरेंट इमेज बनना चालू है, तो हमें सिर्फ यहाँ पे वेट करना है और यहाँ पे हमारी ट्रांसपेरेंट इमेज जो है वो बन चुकी है। अभी इस इमेज को हम करेंगे डाउनलोड। तो मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे डाउनलोड पे, और अगर आपको एच डी इमेज चाहिए तो इसका आपको सब्सक्रिप्शन बाय करना पड़ेगा, बट मैं अभी के लिए यहाँ से प्रीव्यू इमेज ही लेने वाला हूँ। और इस फिर क्लिक करेंगे डाउनलोड बटन पे और यहाँ पे मेरा डाउनलोड जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो ये डाउनलोड मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो चलते हैं अभी फोल्डर में जहाँ पे हमारी इमेज डाउनलोड हो चुके हैं। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये वाली जो इमेज अभी हमने डाउनलोड करी है वो कुछ इस तरीके से बनी है, जो कि मेरी ट्रांसपेरेंट इमेज बन चुकी है। तो इसको मैं करता हूँ क्लोज़ और इसको भी करता हूँ क्लोज़। अभी हमें जाना होगा हमारा जो चैनल है वहाँ पे। तो ये यहाँ से मैं जाऊँगा technotron और यहाँ से फिर चलेंगे यूट्यूब स्टूडियो।
यूट्यूब स्टूडियो में जाने के बाद हमें क्या करना है, ये वाला जो हमारा चैनल का आइकॉन होता है उस पर हम करेंगे क्लिक। तो यहाँ से ये हमारे कस्टमाइज चैनल यहाँ पे जाना है, ये वाला जो बटन दिख रहा है इस पे करेंगे क्लिक और फिर यहाँ से ब्रांडिंग पे जाएंगे। फिर यहाँ पे करेंगे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं वीडियो वाटरमार्क। तो अगर हम यहाँ पे वाटरमार्क यहाँ पे अपलोड करते हैं तो हमारा जो भी जब भी वीडियो चलता रहेगा तो यहाँ पे राइट साइड कॉर्नर में हमारा जो लोगो है वो यहाँ पे हमारे हर वीडियो के ऊपर यहाँ से दिख जाएगा। तो चलो क्लिक करते हैं अपलोड पे और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे हमने जो ट्रांसपेरेंट इमेज बनाई थी उसको। और यहाँ से फिर क्या करना पड़ेगा, हमें थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। जितना भी साइज़ आपको चाहिए वो यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं ऊपर से थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, तो ये सही लग रहा है। और फिर मैं क्लिक करूँगा डन पे, तो ये यहाँ पे technotron अपीयर होना चालू हो चुका है। अब हम करेंगे इसको पब्लिश। ये पब्लिश पे क्लिक करना ज़रूरी है, नहीं तो हमारा जो चेंज किया है हमने अभी वो रिफ्लेक्ट नहीं होगा। तो अभी हम क्या करेंगे, हमारे कोई भी एक वीडियो प्ले करके देखते हैं कि क्या कैसे दिखता है ये चीज़। और यहाँ से चलो मैं क्या कर लेता हूँ, ये वाला जो वीडियो है वो प्ले करने का ट्राई करता हूँ। यहाँ से जाएंगे प्ले पे
Hello everyone, welcome back to Technotron.
और ये अभी तक रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है।
आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं हर्बल लाइफ का जो एच एन ग्रो ऐप होता है उसके बारे में।
तो यहाँ पे हमारा जो लोगो था वो नहीं दिख रहा है, तो शायद हमारा कुछ सेटिंग में मिस हुआ होगा। तो फिर से चलते हैं एक बार हमारे चैनल पे और फिर से जाएंगे हम कस्टमाइज चैनल और फिर यहाँ पे ब्रांडिंग और अभी यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे। ओके, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है डिस्प्ले टाइम, तो, तो यहाँ पे अभी सेलेक्टेड जो है वो एंड ऑफ द वीडियो है, बट मुझे क्या करना है, एंटायर वीडियो के लिए ये चेक करना है। तो मैंने अभी यहाँ पे टिक कर दिया है। अगर ये वाला ऑप्शन हम रखेंगे तो वीडियो के एंड में कुछ टाइम के लिए ये हमारा जो लोगो है वो डिस्प्ले हो जाएगा। बट अभी मैंने क्या किया है, एंटायर वीडियो पे क्लिक करके फिर से मैं पब्लिश करूँगा और जैसे ये पूरा पब्लिश हो जाएगा उसके बाद अपना जो लोगो है वो दिख जाएगा। तो मैं यहाँ पे अभी चलता हूँ फिर से मेरे चैनल पे कंटेंट, और दिस टाइम मैं कोई और वीडियो प्ले करता हूँ। तो चलो ये वाला वीडियो मैं यहाँ पे प्ले करता हूँ और अभी देखते हैं इसमें कुछ हमने जो चेंज किया वो दिखता है या नहीं।
Hello Everyone, welcome back to Technotron.
तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने चेंज किया था वो यहाँ पे दिखना चालू हो चुका है।
आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आधार कार्ड जो होता है उसको हम डाउनलोड कैसे कर सकते हैं।
और जैसे मैं यहाँ पे एरो लेके जाता हूँ तो यहाँ पे सब्सक्राइब का भी ऑप्शन ऑटोमेटिक आ जाता है।
तो ये आधार डाउनलोड करने करने की जो प्रोसेस है वो आप मोबाइल से या फिर लैपटॉप से किसी से भी कर सकते हो।
तो ये जो आइकॉन यहाँ पे दिख रहे हैं, देख रहे हो आप लोग, वो बहुत ही छोटा दिख रहा है। तो आप अगर चाहे तो बड़ा भी कर सकते हैं।
अगर आप मोबाइल से कर रहे हो तो आपके मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र होगा, कुछ वो।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.